अपनी यादों के पुलिंदे से लेकर आया हूँ, एक ऐसी याद जिसने मेरे सोचने की दिशा बदल दी थी जिन दिनों मेरे शादी हुई थी, मेरे साथ दिल्ली के प्राइमरी स्कूल में टीचर थी मैं अकसर उन्हें गर्मी, सर्दी, बरसाथ में भागते हुए इसकूल जाते देखता एक तो सरकारी स्कूल, उपर से प्राइमरी स्कूल मैं बहुत बार सोचता कि एक प्राइमरी स्कूल में अगर टीचर समय पर ना भी पहुँचे तो कौन सा तूफान आ जाने वाला है एक कात दफा तो मैं के घर गया होता और वो मेरे जागने से पहले ही स्कूल जा चुकी होती डैनिंग टेबल पर मेरे लिए आलू के पराठे, लस्टी, चट्मी, सब ताजा बनाकर वो सुबह सुबह स्कूल चली जाती थी और दोपहर में घर आती एक तो ससुराल, दूसरे पंजाबी ससुराल मेरे पल्ले आज तक ये बात नहीं पड़ी कि पंजाबी लोग तले हुए पराठे के उपर मक्षन क्यों लगाते हैं मक्षन के साथ फुल साइज ग्लास में मलाई मारकर लस्टी और दोपहर के खाने में पनीर के सबजी पर इतना जोर क्यों देते हैं मैं तो शुरू-शुरू में इस बात पर हंस हंस कर पागर हो जाता था कि आखिर दोपहर के खाने में माह की दाल, राजमा, पालक पनीर, मटर पनीर और शाही पनीर के बिना पंजाबियों के मेहमान नवाजी अधूरी क्यों रह जाती है और इसका नतीजा ये हुआ कि शादी में मैं जो कुल 62 किलो का था, शादी के साल भर के बाद इस चोहत्तर किलो का हो गया लगने को तो दिल्ली वालों को पानी भी लग जाता है, मैं तो सीधे सीधे ससुरूल का घी पी रहा था खेर आज की कहानी ससुरूल की सेवा गाथा नहीं सुना रहा आज कहानी का सारांश इस तरह है कि मेरी सास बिना नागा किये, देर किये, रोज स्कूल पहुंचाती थी उस सरकारी स्कूल में जिसे सरकार भी सीरियसली नहीं लेती थी जिस स्कूल को स्कूल का चपरासी तक सीरियसनी ना लेता हो उस स्कूल में मेरी सास ने कभी बिन बताय छुटी नहीं ली कभी देर से नहीं पहुंची एक दिन अपनी सास को मैंने बताया कि मेरे स्कूल में ओम प्रकास मास्टर कई बार नहीं आते थे तो कोई action नहीं दिया जाता था फिर आप primary school के बच्चों की पढ़ाई को इतनी गंभीता से क्यों लेती है एकार दफ़ा देर हो जाए तो कौन सा पहार तूट पड़ेगा वैसे भी सरकारी school में कौन सी पढ़ाई होती है जो इतनी माथा पच्ची की जाए मेरी सास ने मेरे सवाल का जवाब देने से पहले मुझे से सवाल किया उन्होंने कहा कि बेटा ये बताओ कि उस ओम प्रकास मास्टर के बच्चे अब क्या करते है मैंने दिमाग पर बहुत जोड डाला फिर मैंने बताया कि उनके बच्चे क्या कर रहे हैं ये तो नहीं पता जैकिर उनकी बड़ी बेटी दस्वी तक ही पढ़ाई कर पाई थी फिर उसकी पढ़ाई छूट गई बेटा भी ठीक से नहीं पढ़ पाया तो छोटा मोटा कोई काम उसने पकड़ लिया मेरी सास ने कहा उन सभी मास्टरों को याद करो जिन्हों ने अपने काम को इमानदारी से अंजाम नहीं दिया मेरा मतलब पढ़ाई में कोता ही बरती बच्चों को पढ़ाने के जगा स्वेटर बुनने या घर के काम करने में समय खर्च किया या ट्यूसन आधी पर अधिक ध्यान दिया मैंने फिर दिमाग पर जोड डाला पंडित मास्टर जी की याद रही संस्क्रित पढ़ाते थे पढ़ाते क्या थे बाते मनाते थे बच्चों से कद्दू, पपीता, केला बतो और उपहार लेकर कौपी में नंबर गिया करते थे उस पंडित मास्टर की बेटी पता नहीं क्यों छटी के बाद ही स्कूल छोड़ गई थी बहुत बाद में पड़ा चला कि उसकी शादी हो गई थी पर पती में उसे भी छोड़ गिया था फिर एक एक कर मैंने बहुत से मास्टरों को याद किया उन मास्टरों को भी याद किया जो सच मुझ बहुत इमानदारी से पढ़ा दे थे जिनोंने कभी बेवजह नागा नहीं किया याद आया गड़ित वाले पारस नासिंग मास्टर का बेटा तब इंजिनियर बनकर अमेरिका चला गया था जब अमेरिका का दर्वाजा सब के लिए नहीं खुला था हिंदी वाले उपेंदर राय के मास्टर की बेटी तो मेरी आखों के आगे ही डॉक्टर बनी थी मैं अपनी यादों में डूबा था मेरी सास ने मुझे टोका कहां खो गए बेटा जी मैंने अपनी सास से कहा कि मैं अपने मास्टरों को याद कर रहा हूँ मेरी सास ने कहा क्या याद किया यही कि ओम परकास मास्टर के बेटे ठीक से नहीं पढ़ पाय जिन बच्चों को इसकूल में पढ़ने के लिए भेजा जाता है या जो बच्चे इसकूल में सिर्फ पढ़ने के लिए आते हैं उन्हें इमानदारी से पढ़ाना चाहिए जो लोग ये सोचते हैं कि कुछ भी करें तो काम चल जाएगा उनका अपना काम अटक जाता है अक्सर जियारत और शिक्षक के बच्चे ही नहीं पढ़ पाते मैंने एक भी दिन बच्चों के साथ बैमानी नहीं की मैरी सास ने कहा कि देख लो मेरी दोनों बेटियां पढ़ाई में कैसी निकली मेरी दोनों बेटियां स्कूल कॉलिज में टॉप करती रही मतलब ये कि जैसे करम करोगे वैसा ही पल मिलेगा जो अपने काम को इमानदारी से अंजाम नहीं देते उनके साथ जिन्दगी कब बैमानी कर बैठती है पता भी नहीं चलता पता ने कहां कहां से ठंड में, गर्मी में, बरसाथ में बच्चे स्कूल पढ़ने के लिए आते हैं ग्यान की प्राप्ती के लिए आते हैं माबाप के मुराद पूरी करने आते हैं उनके अंजान भविष्य से कभी खिलवाड नहीं करना चाहिए मेरी सास ने कहा कि बेटा जी आपके सवाल का जवाब इतना ही है कि मैं हर रोज समय पर स्कूल सिर्फ इस लिए जाती हूँ ताकि किसी बच्चे के उम्मीदें अधुरी ना रह जाएं ताकि मेरे बच्चों के भविष्य के साथ कोई माश्टर या माश्टर नी खिलवाड न करे जो हमें अपने लिए पसंद नहीं उसे हमें दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए काम वही सफल होता है जो पवितर भाव से संपूर्ण मनोयोग से किया जाता है मैं स्कूल समय पर जाती हूँ ताकि जो पैसा घर आए वो तन और मन दोनों को लगे अपनी साथ की बात को सुनकर मुझे याद है कि मेरे पिता जी भी मुझे से कहते थे कि पैसा कितना कमाया इससे ज्यादा महत्वपूर्णे पैसा कैसे कमाया है यह जिन्दगी की छोटी छोटी बाते हैं लेकिन बहुत ही उपियोगी बाते हैं बहुत ही उपियोगी जानकारी है मैं ऐसी यादों को जिन्दा रखता हूँ क्योंकि हर कदम पर इनकी जरूरत होती है आज के लिए इतना ही कल फिर आउँगा यादों के पुलिंदे से कुछ खास स्पेशल लेकर तब तक के लिए मुझे विदा देजिए नमस्कार